हेलो एंड welcome दोस्तों। ऑलराउंडर इंडियन प्रीमियर लीग में हॉट प्रॉपर्टी रहते हैं और उसमें से भी अगर इंडियन ऑलराउंडर है तो उसकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाती है। इस बार के ipl ऑक्शन में 102 इंडियन ऑलराउंडर रजिस्टर्ड हैं, जिसमें बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो आपको सुन के हंसी भी आएगी। प्रियम गर्ग हो, समर्थ व्यास हो, संदीप वॉरियर हो, ये ऐसे नाम हैं जो ऑलराउंडर की कैटेगरी में रजिस्टर्ड हैं। बहुत सारे ऐसे प्लेयर जिन्होंने अपनी लाइफ में कभी टी ट्वेंटी मैच में गेंदबाजी नहीं की, लेकिन वो ऑलराउंडर की कैटेगरी में रजिस्टर किए गए हैं। शायद ऑलराउंडर बनने से उनकी वैल्यू, पैसे थोड़े से ipl ऑक्शन में बढ़ जाएंगे, ये पर्पस रह सकता है। लेकिन हम आपके लिए लेके आए हैं टॉप टेन ऑलराउंडर की लिस्ट, क्योंकि हम पिक करेंगे ऑलराउंडर जो एक्चुअल में ऑलराउंडर हैं। ऐसे नहीं कि नाम उन्होंने अपना रजिस्टर करा दिया ऑलराउंडर की कैटेगरी में तो वो ऑलराउंडर हो गए। उनके खेल पर और उनके हालिया प्रदर्शन पर उनको जज करेंगे और इन दस ऑलराउंडर में से एक ऑलराउंडर मैं जरूर पिक करूंगा जो मुझे लगता है इस बार के ipl ऑक्शन में इंडियन अनकैप्ड ऑलराउंडर जो बड़ा अमाउंट लेकर जाएगा और अमीर बनेगा। आप भी जरूर पिक करिए, कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक सब्सक्राइब का जेंटल रिमाइंडर वो देना पड़ता है, क्योंकि आप सब सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते। मैं दसवें नंबर के ऑलराउंडर के साथ शुरू करूंगा और लिस्ट में दसवें नंबर पर मैं रखूंगा nishant sindhu को। मैं इनके बारे में एक चीज बहुत बार बोल चुका हूं, इंडिया अंडर नाइनटीन उपकप्तान। स्टोरी थोड़ी सी बता देता हूं कि ये उस टीम के उपकप्तान तब बने थे जब टीम के काफी सारे खिलाड़ी कोविड पॉजिटिव हो गए थे, जिसमें यश ढुल और टीम के जो ओरिजिनल उपकप्तान थे शेख रशीद, वो भी इंजर्ड थे। तब वैसे में कप्तान भी बने थे और बाद में ये उपकप्तान भी बने। तो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का उसमें ये सारे रोल खेल चुके हैं। टेम्परामेंट इनका बहुत कमाल का है, लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, बल्लेबाजी प्राइमरीली करते हैं, गेंदबाजी भी बहुत कमाल की की थी और फाइनल में जो इन्होंने पचास रन की पारी खेली थी इंग्लैंड के खिलाफ उस फंसी हुई सिचुएशन से, उसने टेम्परामेंट इनका जरूर दिखा दिया था। ये आते कहां से हैं इसको लेकर मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है, शायद क्रिकबज और क्रिक इन्फो का कंफ्यूजन है, क्योंकि एक कहता है कि हिसार से आते हैं और दूसरा कहता है कि रोहतक से आते हैं। रोहतक से आते हैं, मैं आपको बता देता हूं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्लेयर की बात करते हैं, नौवें प्लेयर की बात करते हैं, shashank singh. ओरिजिनली मुंबई से cricket इन्होंने स्टार्ट की थी अपनी दो हज़ार पंद्रह में। बाद में चूंकि आपको पता है कि मुंबई की cricket में अगर आपके पास वो क्वालिटी और स्किल नहीं है, आप उस लेवल पर ज्यादा देर सरवाइव नहीं कर सकते। अर्जुन तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर का बेटा होने के बावजूद अगर मुंबई की cricket में उनको मौका नहीं मिल पाया और गोवा जाना पड़ा, तो shashank singh को तो ऑब्वियस सी बात है फिर जाना ही था और वो गए छत्तीसगढ़। वहां से उन्होंने अपनी डोमेस्टिक cricket ज्यादातर खेली है। उसके अलावा ipl की बात करें तो दिल्ली की टीम का हिस्सा रह चुके हैं, राजस्थान रॉयल्स की टीम का हिस्सा रह चुके हैं और पिछले साल ये सनराइजर्स हैदराबाद की टीम का हिस्सा थे।
एक मैच में इनको खेलने का मौका मिला, छह गेंदें 25 रन और लॉकी फर्गूसन को लास्ट की तीन गेंद पर लगाए गए तीन छक्कों से महफिल इन्होंने जरूर लूटी थी। लेकिन उस टीम में इनकी जगह इसलिए नहीं बन पाई कि शायद वो टीम को बैलेंस नहीं देते थे। गेंदबाजी कर सकते हैं लेकिन उनको गेंदबाजी कराई नहीं गई थी। अगर कराई जाए तो पोटेंशियल है इनके पास और गेंदबाजी से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। और जिस भी टीम में खेलेंगे प्राइमरीली एक बैट्समैन है जो बल्लेबाजी करेंगे, बट थोड़ा बहुत एक दो ओवर की गेंदबाजी जरूर ये दे सकते हैं और विस्फोटक बल्लेबाजी इनकी तरफ से देखने को आपको मिली थी पिछले बार के ipl में। उसके बाद अगले प्लेयर की बात करें और नंबर आठ की बात करें, sanjay yadav. 27 साल के sanjay yadav ओरिजिनली गोरखपुर यूपी से आते हैं। तमिलनाडु के लिए इन्होंने अपनी सारी cricket खेली है, लेकिन तमिलनाडु के बाद इनको भी मूव करना पड़ता है कहां, मेघालय, क्योंकि बड़ी टीमों में अगर आप लंबे टाइम तक अच्छा परफॉर्म नहीं करते तो फिर आप वहां सरवाइव नहीं कर सकते। ये मेघालय मूव कर गए हैं और वहां से अपनी cricket खेल रहे हैं। इससे पहले ये भी एसआरएच और केकेआर के लिए खेल चुके थे, खेलने का मौका नहीं मिला था। मुंबई इंडियंस ने इस साल इनको खरीदा था और कृणाल पांड्या का रिप्लेसमेंट इनको कहा जा रहा था, क्योंकि लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाजी करते हैं और नीचे डाउन the order एक हार्ड हिटिंग बैट्समैन ये हैं। तो अच्छी परफॉर्मेंस की एक्सपेक्टेशन शायद मुंबई इंडियंस को इनसे थी, लेकिन खिलाया ही नहीं तो परफॉर्मेंस का पता कैसे चलेगा। साथ में एक चीज और बता दें, इनके भाई Sonu Yadav वो भी तमिलनाडु से उन्होंने cricket खेली है, ipl auction में हैं, वो ऑलराउंडर हैं, लेकिन अभी मैं उनको रैंकिंग में रेट नहीं कर रहा हूं। ये कॉम्बो मुझे कृणाल और हार्दिक जैसा लग रहा है दोनों का, एक left arm spinner left hand batsman, दूसरा right arm medium fast bowler और attacking down the order batting करने वाला बैट्समैन लाइक हार्दिक पांड्या। ये कंपैरिजन मतलब ये नहीं है कि वो हार्दिक पांड्या है, पर दोनों भाइयों में जिस तरह की सिमिलरिटी है उसकी बात मैं कर रहा था। नंबर सात की बात करें तो नंबर सात पर Chirag Jani, तैंतीस साल के Chirag Jani, सीजन कैंपेनर और बहुत साल से डोमेस्टिक में आप ये नाम देख रहे हैं और बहुत सालों से जिस चीज के लिए जाने जाते थे वो थी इनकी गेंदबाजी। Longer format of the game हो, shorter format of the game हो, लेकिन अब जो चीज इन्होंने अपने गेम में ऐड की है वो है इनकी बल्लेबाजी, स्ट्राइकिंग एबिलिटी और एक्सपीरियंस इनके पास है। तो इस साल विजय हजारे ट्रॉफी में नॉकआउट्स में जो परफॉर्मेंस इनकी रही थी, बावन रन देकर के तीन विकेट क्वार्टर फाइनल में और बाद में फाइनल में तीस रन not out और तीन विकेट, और जो गेंदबाजी की थी, जो यॉर्कर्स डिलीवर करी थी, शायद अब ये समझ गए हैं कि मेरे लिए इंडिया खेलना अब उतना आसान नहीं होगा। मैं अपनी टी ट्वेंटी स्किल पर इन्होंने काम किया है और टी ट्वेंटी स्किल है कि आप अच्छी यॉर्कर मारते हो, स्लोअर वन अच्छी डालते हो, डेथ में अच्छी गेंदबाजी करते हो और नीचे डाउन the order आके आपके पास छक्के मारने की काबिलियत हो। तो वो चीज उन्होंने अपने गेम में कहीं ना कहीं डेवलप की है। टेम्परामेंट है, एक्सपीरियंस है, I think इनके पास वो सब कुछ है जो आपको एक टी ट्वेंटी cricket में चाहिए, ऑलराउंड मल्टी स्किल प्लेयर जिसके पास डेथ ओवर में गेंदबाजी करने का एक्सपीरियंस के साथ साथ बल्लेबाजी में भी बड़े हाथ दिखाने की क्षमता भी है। उसके बाद अगले प्लेयर की बात करें और नंबर छह की बात करें, manoj bhandage. ये कुछ सालों से कर्नाटका के लिए खेल रहे हैं, मात्र अभी 24 साल के हैं, रायचूर से आते हैं और इस साल की विजय हजारे ट्रॉफी में इन्होंने एक बेहतरीन पारी खेली थी 25 रनों की, जो सेमीफाइनल में इन्होंने खेली थी, एक विकेट भी लिया था। आपको ये दिखेगा कि ये सिर्फ 25 रन है, लेकिन ये 25 रन उस सिचुएशन में बनाए गए थे जहां पर अगर इनकी पारी नहीं आती तो शायद इनकी टीम को लेने के देने पड़ सकते थे। क्वार्टर फाइनल में भी इन्होंने 18 रन बनाकर एक विकेट लिया था। सो टेम्परामेंट इन्होंने दिखाया था। लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम पेस गेंदबाजी करते हैं, अच्छे फील्डर हैं। विजय हजारे ट्रॉफी में इस साल इनको खेलते हुए देखा गया था, तो पोटेंशियली मैं कहूंगा एक डिसेंट ऑलराउंडर हैं। टीमें इनके पीछे जानी चाहिए क्योंकि इंडियन cricket में right arm medium fast bowler और ऊपर से बैट्समैन, साथ में अच्छा फील्डर, ये कॉम्बो बहुत कम आपको देखने को मिलता है। मिलता है तो आपको बल्लेबाजी और गेंदबाजी में गैप बहुत दिखता है। इनके साथ बल्लेबाजी और गेंदबाजी में गैप उतना नहीं है। अभी बल्लेबाजी और गेंदबाजी एवरेज सी लग रही है, बट बहुत सारे बड़े खिलाड़ियों को ये देखा गया है कि शुरुआत जब करते हैं तो आपको एवरेज ही दिखते हैं, बट सडनली जैसे चेंज आता है तो फिर आपको वह एक्सेप्शनल प्लेयर नजर आते हैं। उसके बाद नंबर पांच की बात की जाए, abid mushtaq 25 साल के डोडा जम्मू से आने वाले और इनके बारे में बहुत बात हम पहले कर चुके हैं। लेफ्ट हैंड बैट्समैन हैं और बेहतरीन डोमेस्टिक सीजन इस साल का इनके लिए रहा है। गेंदबाजी बेहतरीन करते हैं और गेंदबाजी इनकी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बल्लेबाजी में नीचे डाउन द ऑर्डर आकर के मैचेस कुछ फिनिश किए हैं। टी ट्वेंटी में स्ट्राइक रेट शायद उतना बड़ा नहीं है, लेकिन इस साल विजय हजारे ट्रॉफी में कुछ ऐसी विस्फोटक पारियां इन्होंने खेली हैं जिससे ये ऑक्शन में अपने नाम को मजबूती देंगे और शायद कुछ टीमें इनके नाम के पीछे भी जाएंगी, क्योंकि इस साल की रणजी ट्रॉफी जो चल रही है वहां पर भी इनका प्रदर्शन बहुत शानदार रहा है, स्पेशली गेंद के साथ। तो मेनली एक गेंदबाज जो बल्लेबाजी में भी डाउन द ऑर्डर आपको कंट्रीब्यूट करके देगा, तो उस तरह के प्लेयर मैं कहूंगा abid mushtaq के बारे में। उसके बाद नंबर चार की बात की जाए तो tanush kotian, 2016 में इन्होंने अंडर 19 cricket के साथ शुरुआत की थी, 2019 में इनका डोमेस्टिक का डेब्यू है। टेम्परामेंट मैं इनके बारे में कहूंगा एक बहुत बड़ी चीज है। जब फाइनल मैच में सामने हिमाचल की टीम बड़ी अच्छी पेस पर जा रही थी तो उनकी बुलेट सी दौड़ती ट्रेन को जिसने ब्रेक लगाए थे वो खिलाड़ी थे tanush kotian, क्योंकि उस सिचुएशन से उन्होंने तीन विकेट निकाल करके फाइनल मैच एकदम से पलट दिया था इस बार का सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के फाइनल की बात मैं कर रहा हूं। उसके बाद विजय हजारे ट्रॉफी भी बहुत शानदार गई है, एक्सेप्शनल मैं नहीं कहूंगा, बट जिस तरह के गेंदबाज हैं, जिस तरह से गेंदबाजी की है, पहला दूसरा सीजन है, तो पोटेंशियल की बात करें कमाल का नजर आता है, साथ में टेम्परामेंट इनके पास है। और अब रणजी ट्रॉफी की बात करें, जो पिछला मैच गया है, तिरसठ रन not out की पारी और उसके बाद छह विकेट, पोटेंशियल बहुत है इस गेंदबाज में। भले ही वो ऑफ स्पिनर है, बैट्समैन है, आपको वो तेज गेंदबाजी ऑलराउंडर नहीं है, लेकिन बहुत यूटिलिटी प्लेयर किसी टीम के लिए बन के जरूर निकलेंगे। मैं tanush kotian की बात करें क्योंकि आते भी मुंबई से हैं। उसके बाद नंबर तीन की बात करें, nasir lone muzaffar, 25 साल के nasir lone muzaffar, इनके बारे में पहले भी बात की, डाउन द ऑर्डर बहुत जबरदस्त हिटिंग करने वाले बल्लेबाज, साथ में गेंदबाजी जो नई गेंद स्विंग करा सकते हैं और डेथ में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। ये पैकेज आपको कम देखने को मिलता है और जब भी ये पैकेज आपको कहीं पर भी दिखेगा इंडियन cricket में, उसकी डिमांड सबसे ज्यादा होगी। इसीलिए मैंने इनको अपनी लिस्ट में जो है वो तीसरे नंबर पर भी रखा हुआ है। और जम्मू कश्मीर में अंडर 25 टीम के लिए cricket खेल रहे थे, अपनी जम्मू कश्मीर स्टेट टीम के लिए बाकी जो टीम खेलती है उसके साथ बहुत ज्यादा नहीं खेले, लेकिन अंडर 25 में खेले भी हैं और परफॉर्मेंस भी बहुत शानदार रही है, तो इस खिलाड़ी पर भी नजर जरूर रखिएगा। उसके बाद नंबर दो की बात करें तो prerak mankad, 28 साल के पंजाब की टीम का हिस्सा पहले भी थे, सौराष्ट्र से आने वाले। आप सब जानते हैं इस खिलाड़ी के बारे में। आपको इंडियन cricket में हार्दिक पांड्या, वेंकटेश अय्यर, विजय शंकर, इन सब के बाद किसी ऑलराउंडर की बात होती है तो वो है prerak mankad. लेकिन अपनी बल्लेबाजी में एक अलग डायमेंशन इन्होंने ऐड कर ली है। जो हार्ड हिटिंग बल्लेबाजी की बात है वो चीज इन्होंने कहीं ना कहीं ऐड की है। और इस साल सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में इन्होंने एक पारी खेली थी मुंबई के खिलाफ, जिसमें इकसठ रन किए थे सिर्फ 25 गेंदों में, सात चौके और तीन छक्कों की वो पारी बहुत यादगार और विस्फोटक पारी वो थी। और वो मैच भी बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि क्वार्टर फाइनल था वो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का। अपनी टीम को जीत जरूर नहीं दिला पाए थे, लेकिन वो पारी बहुत यादगार उन्होंने इस सीजन खेली थी। और अब अपनी परफॉर्मेंस को थोड़ा सा ऊपर भी लेके गए हैं, गेंद के साथ भी कंटिन्यूअस बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आ रही है। बल्ले में शायद उतनी कंटिन्यूटी नहीं रही है, लेकिन बल्ले से ये पहले जरूर प्रदर्शन कर चुके हैं। गेंद में शायद तब उतना नहीं था, अभी गेंद के प्रदर्शन को इन्होंने थोड़ा ऊपर ले गए हैं। बल्ले में उतना कंसिस्टेंसी नहीं है, लेकिन पोटेंशियल दोनों स्किल में है, गेंदबाजी में भी है, बल्लेबाजी में है। नजर जरूर इन पर भी रहेगी इस साल के ipl auction में। उसके बाद नंबर वन पर मैंने जिस खिलाड़ी को पिक किया है, sanvir singh, लुधियाना से आने वाले sanvir singh, 26 साल के, अंडर 16, अंडर 19, अंडर 22 सारी एज ग्रुप cricket खेल के आए हैं और पंजाब के लिए पिछले 3-4 साल से लगातार cricket खेल रहे हैं।
एवरेज प्लेयर नजर आते थे, बट सडनली इनकी टी ट्वेंटी cricket में जो रेवोल्यूशन देखने को मिल रहा है वो बहुत कमाल का रहा है, क्योंकि इस साल की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में इनके बारे में जो चर्चा सबसे ज्यादा हुई थी वो हुई थी इनके स्ट्राइक रेट की। और स्ट्राइक रेट कितना था? 205 के स्ट्राइक रेट से इस साल सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में इन्होंने रन बनाए। ओवरऑल करियर की बात करें, बड़े इंटरेस्टिंग टी ट्वेंटी नंबर्स हैं इनके, 50 की एवरेज है और 186 की स्ट्राइक रेट है। तो वो कॉम्बो आपको इनकी बल्लेबाजी में मिलता है जहां एवरेज भी ऊपर है और स्ट्राइक रेट भी ऊपर है। इससे एक चीज का अंदाजा आप जरूर लगाइएगा, क्योंकि डाउन द ऑर्डर बल्लेबाजी करते हैं, एवरेज ऊपर जाना मतलब नॉट आउट ज्यादा आते हैं, रन उतने नहीं बनाते होंगे क्योंकि एवरेज ऊपर है मतलब नॉट आउट ज्यादा आते हैं। इसका मतलब यह है कि अच्छे स्ट्राइक रेट से खेलते हैं और गेम्स फिनिश करके आते हैं, तभी ये नॉट आउट रहते हैं। सो इंपॉर्टेंट प्लेयर, फिनिशर, तगड़ा छक्के लगाने वाला प्लेयर, बेहतर स्ट्राइक रेट से खेलने वाला प्लेयर। अब साथ में ऐड कर दीजिए उसमें इनकी गेंदबाजी, जो longer format of the game में ये विकेट टेकर भी है, shorter format of the game में उतने विकेट्स इनको मिले नहीं है, लेकिन गेंदबाजी जैसे जैसे इंप्रूव हो रही है और इस सीजन खास करके इन्होंने ज्यादा गेंदबाजी की भी है, तो गेंदबाजी और बेहतर होगी तो एक अच्छे प्रॉस्पेक्ट फॉर इंडियन cricket भी होंगे आने वाले टाइम में। लेकिन फिलहाल अभी ipl auction के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे नंबर वन खिलाड़ी रहेंगे sanvir singh। आपका कौन है आप सब जरूर कमेंट बॉक्स में फटाफट से बताइए और सब्सक्राइब और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for joining, good bye, see you in next video.